चलिए स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का एक्सरसाइज 7.1 का क्वेश्चन नंबर सेवेंथ। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, कई बारी बोर्ड एग्जामिनेशन में आया हुआ क्वेश्चन है, तो ऐसे क्वेश्चन का प्रैक्टिस तो आपको 100% होना ही होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए पहले क्वेश्चन को अच्छी तरीके से समझ लेते हैं। क्वेश्चन में हमसे कहा गया है, हमने एक पॉइंट को फाइंड आउट करना है, हमने एक पॉइंट को फाइंड आउट करना है जो कि x-axis के ऊपर है, ठीक है, एंड इन दोनों पॉइंट से बराबर दूरी पर है। तो देखिए ये हमारा फर्स्ट पॉइंट है, ठीक है, हमारा फर्स्ट पॉइंट यहां पर है टू कॉमा माइनस फाइव, इसे हम ए पॉइंट सपोज कर लेते हैं, ठीक है। ये हमारा सेकंड पॉइंट है जो कि है माइनस टू कॉमा नाइन, है ना, इसको हम बी पॉइंट सपोज कर लेते हैं। अब हम ये सपोज कर लेते हैं कि यहां पर एक कोई पॉइंट है जो कि x-axis के ऊपर है एंड इन दोनों पॉइंट से बराबर दूरी पर है, इससे इसका डिस्टेंस एंड इससे इसका डिस्टेंस इक्वल है। अब हम इस पॉइंट को सपोज कर लेते हैं पी पॉइंट। अब क्योंकि ये जो पॉइंट है वो x-axis के ऊपर है, तो जब हम इस पॉइंट को सपोज करेंगे तो उसका एक्स कोऑर्डिनेट तो कुछ ना कुछ जरूर होगा, लेकिन वाई कोऑर्डिनेट जीरो होगा। तो आपने याद रखना है कि x-axis के ऊपर जो भी पॉइंट होता है उसका एक्स कोऑर्डिनेट तो कुछ ना कुछ जरूर होता है, बट उसका जो वाई कोऑर्डिनेट होता है वो होता है जीरो। तो जब भी आपने x-axis के ऊपर कोई भी पॉइंट सपोज करना है तो आप इस तरीके से सपोज करोगे, ठीक है। एक्स कोऑर्डिनेट पर कुछ भी आप रख लोगे, लेकिन आप वाई कोऑर्डिनेट को यहां पर जीरो रखोगे, ठीक है। तो अभी हमने यहां पर एक्स कोऑर्डिनेट के ऊपर जो पॉइंट सपोज किया है वो लिया है ए कॉमा जीरो, ठीक है, एंड ये जो पॉइंट है ये है पी पॉइंट। तो चलिए इसको यहां पर लिख लेते हैं, लिखते हैं लेट पी जो कि है a comma zero be a point on x-axis which is equidistant, जो कि बराबर दूरी पर है फ्रॉम दिस पॉइंट, जिसे हम ए सपोज कर लेते हैं, एंड दिस पॉइंट जिसे हम बी सपोज कर लेते हैं, ठीक है। तो यहां पर हमने ये सपोज कर लिया कि हमारा जो ये पॉइंट है पी पॉइंट, जिसके कोऑर्डिनेट्स है ए कॉमा जीरो, ये इन दोनों पॉइंट से बराबर दूरी पर है, ठीक है। तो हम लिखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन P से A का डिस्टेंस, यानी कि PA जो है वो P से B का डिस्टेंस PB के इक्वल है, ठीक है। तो P से A का distance according to question P से B के डिस्टेंस के इक्वल है, इसलिए यहां पर हमने PA इक्वल्स टू PB लिख लिया, ठीक है। अब क्योंकि PA इक्वल्स टू PB है तो हम PA का स्क्वायर इक्वल्स टू PB का स्क्वायर तो लिख ही सकते हैं, दोनों साइड्स का अगर हम स्क्वायर कर लेंगे, अगर PA इक्वल्स टू PB है तो PA का स्क्वायर जो है वो PB के स्क्वायर के इक्वल तो हो गई होगा ना, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स करने पर।
अब देखिए हमने P से A का डिस्टेंस यहाँ पर निकालना है। जब हम PA निकालेंगे तो P से A का डिस्टेंस निकालेंगे ना, एंड इसके लिए हम डिस्टेंस फॉर्मूला का यूज करेंगे। अब देखिए डिस्टेंस फॉर्मूला में स्क्वायर रूट होता है, square root of x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर होता है डिस्टेंस फॉर्मूला। क्योंकि यहाँ पर स्क्वायर लगा है तो स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल आउट हो जाएगा, तब हमारा डिस्टेंस फॉर्मूला अब यहाँ पर रह जाएगा x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, है ना, ये हो जाएगा। देखिए P से A का डिस्टेंस निकालने के लिए हम डिस्टेंस फॉर्मूले का यूज करेंगे, जिसमें हमारे पास में होता है स्क्वायर रूट में x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। लेकिन यहाँ पर हमने स्क्वायर लगा लिया है, स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल आउट हो गया है, इसलिए अब हम बिना स्क्वायर रूट के डिस्टेंस फॉर्मूला को यहाँ पर लिख रहे हैं, ठीक है। अब देखिए हमने PA का डिस्टेंस निकालना है ना, एंड तो P के जो कोऑर्डिनेट्स होंगे उसको हम एक्स वन वाई वन मानेंगे, एंड जो A के कोऑर्डिनेट्स होंगे उसको हम एक्स टू वाई टू मानेंगे, ठीक है। इस बात को आपने याद रखना है। अब देखिए यहां पर है x two minus x one, P के कोऑर्डिनेट्स को हम मानेंगे x one y one, A के कोऑर्डिनेट्स को हम मानेंगे एक्स टू वाई टू, तो हमारा x two minus x one हो जाएगा टू माइनस ए, तो हमारा x two minus x one हो जाएगा टू माइनस ए, इस पर स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा लेंगे, ठीक है। फिर प्लस, फिर यहां पर है y two minus y one, y two हमारा है माइनस फाइव, वाई वन हमारा है जीरो, तो y two minus y one हो जाएगा माइनस फाइव माइनस जीरो, है ना, तो y two minus y one हो जाएगा माइनस फाइव माइनस जीरो का होल स्क्वायर। फिर इक्वल्स टू है तो लगाएंगे इक्वल्स टू। अब यहां पर है पीबी का स्क्वायर, है ना, तो हम डिस्टेंस फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, लेकिन वहां पर स्क्वायर रूट नहीं लगाएंगे क्योंकि स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल आउट हो गया। तो यहां पर भी डिस्टेंस फॉर्मूला से अब हमारे पास में बचेगा x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए हम पीबी का डिस्टेंस निकाल रहे हैं तो पी के कॉर्नर्स को हम लेंगे x one y one and B के कॉर्नर्स को हम लेंगे x two y two, correct. अब हमने निकालना है x two minus x one, तो पी के कॉर्नर्स को हम लेंगे x one y one, B के कॉर्नर्स को हम लेंगे एक्स टू वाई टू, तो हमारा x two minus x one हो जाएगा माइनस टू माइनस ए, तो हमारा x two minus x one हो जाएगा माइनस टू माइनस ए, ठीक है, minus two minus a, sorry हाँ, minus two minus a, x two minus x one हमारा हो जाएगा माइनस टू माइनस ए। फिर यहां पर है प्लस, फिर है y two minus y one का होल स्क्वायर। अब देखिए y two minus y one अब हमारा हो जाएगा, वाई टू हमारा है नाइन, वाई वन हमारा है जीरो, तो y two minus y one हो जाएगा नाइन माइनस जीरो, है ना, तो y two minus y one हो जाएगा नाइन माइनस जीरो, करेक्ट। चलिए अब हम आगे सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को।
अब देखिए यहाँ पर ना, यहाँ पर हमारे पास में है टू माइनस ए का होल स्क्वायर और ये हमें ए माइनस बी का होल स्क्वायर की तरह दिखाई दे रहा है। एंड जब भी हमारे पास में ए माइनस बी का होल स्क्वायर होता है तो सबसे पहले आता है ए का स्क्वायर, फिर आता है बी का स्क्वायर, फिर आ, फिर आता है माइनस में टू ए बी, है ना। अब देखिए ए हमारा है टू, बी हमारा है ए, तो ए का स्क्वायर हो जाएगा टू का स्क्वायर, बी का स्क्वायर हो जाएगा ए का स्क्वायर, है ना। फिर minus two A B, A हमारा है टू एंड बी हमारा है ए, है ना। तो इस प्रकार से, इस प्रकार से ये ओपन हो जाएगा, करेक्ट। फिर प्लस है तो लगाएँगे प्लस। अब देखिए यहाँ पर है माइनस फाइव माइनस जीरो का होल स्क्वायर, तो माइनस फाइव माइनस जीरो हो जाएगा माइनस फाइव, है ना। माइनस फाइव माइनस जीरो हो जाएगा माइनस फाइव, माइनस फाइव का स्क्वायर हो जाएगा प्लस ट्वेंटी फाइव, क्योंकि माइनस का स्क्वायर होता है प्लस एंड फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव, तो माइनस फाइव का स्क्वायर हो जाएगा प्लस ट्वेंटी फाइव। चलिए अब हम आगे सॉल्व करते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर हमारे पास में है माइनस टू माइनस ए का होल स्क्वायर, दोनों के पास में माइनस है, तो जब हम माइनस इनमें से बाहर कॉमन लेंगे तो माइनस का स्क्वायर हो जाएगा प्लस एंड ये हो जाएगा हमारा टू प्लस ए। तो आपने अच्छी तरीके से याद रखना है, दोनों के पास में यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर है माइनस टू, यहाँ पर है माइनस ए, इस पर होल स्क्वायर लगा है, तो जब हम माइनस बाहर कॉमन लेंगे तो माइनस का स्क्वायर हो जाएगा प्लस एंड ये प्लस के हो जाएँगे तो ये हो जाएगा हमारा टू प्लस ए, ठीक है। एंड तब ये हमें ए प्लस बी का होल स्क्वायर की तरह दिखाई देंगे। एंड जब भी हमारे पास में ए, ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है तो हम उसको लिखते हैं A square plus B square plus two A B. तो इस आइडेंटिटी से हमारा ये ओपन हो, होकर के हो जाएगा ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B, इस तरीके से ये हमारा ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर है प्लस तो लगाएँगे प्लस, यहाँ पर है नाइन माइनस जीरो का होल स्क्वायर। अब देखिए नाइन माइनस जीरो होता है नाइन, नाइन का स्क्वायर हो जाएगा एट्टी वन, तो यहाँ पर आएगा एट्टी वन। अब देखिए लेफ्ट हैंड साइड में भी हमारे पास में टू का स्क्वायर है, राइट हैंड साइड में भी हमारे पास में टू का स्क्वायर है, तो यहाँ पर भी टू का स्क्वायर है, यहाँ पर भी टू का स्क्वायर है, तो टू का स्क्वायर से टू का square cancel out. Left hand side में भी हमारे पास में ए का स्क्वायर है, राइट हैंड साइड में भी हमारे पास में ए का स्क्वायर है, तो ए का स्क्वायर से ए, ए का स्क्वायर कैंसिल आउट, ठीक है। तो इससे ये कैंसिल आउट हो गया, इससे ये कैंसिल आउट हो गया। अब देखिए यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में अब हमारे पास में एक तो ये बचा है ना, तो ये हो जाएगा टू टू जा फोर ए, आगे है माइनस, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस फोर ए। इसको सॉल्व करके आएगा माइनस फोर ए, फिर यहाँ पर है प्लस ट्वेंटी फाइव। अब चलते हैं राइट हैंड साइड पर। अब देखिए राइट हैंड साइड में हमारे पास में है टू टू जा four into A four A plus eighty one.
ठीक है, अब हम इन दोनों ए वाले टर्म्स को ना राइट हैंड साइड की तरफ को लेकर के जाएँगे, है ना। तो हम माइनस फोर ए को जब हम लेफ्ट से राइट में लेकर के जाएँगे तो राइट हैंड साइड की तरफ को हो जाएगा four A plus four A, ठीक है। तो आपने याद रखना है कि राइट हैंड साइड में पहले से फोर ए है, जब हम माइनस फोर ए को लेफ्ट से राइट में लेकर के जाएँगे तो राइट हैंड साइड में जाकर के ये हो जाएगा प्लस फोर ए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर है प्लस ट्वेंटी फाइव, ठीक है, यहाँ पर है प्लस ट्वेंटी फाइव, एट्टी वन को जब हम, आ, एट्टी वन को जब हम राइट से लेफ्ट में लेकर के आएँगे तो ये हो जाएगा माइनस एट्टी वन। हाँ, अब थोड़ा सॉल्व करते हैं। अब देखिए 25 माइनस एट्टी वन, एट्टी वन बढ़ा है तो 81 में से हम 25 को माइनस करेंगे या फिर माइनस का साइन आगे लगा लेंगे, क्योंकि 81 बढ़ा है उसका साइन माइनस का है तो यहाँ पर माइनस का साइन तो आएगा ही आएगा, है ना। तो 11 में से 5 गया 6, 7 में से 2 गया 5, तो यहाँ पर आएगा 56, करेक्ट। अब देखिए फोर ए प्लस फोर ए हो जाएगा ये एट ए, ठीक है। दोनों साइज को हम 8 से डिवाइड कर लेंगे, है ना। एट सेवन जो होता है 56, आगे माइनस है तो ये माइनस सेवन हो जाएगा, 8 से 8 कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमारे पास में ए का वैल्यू आ जाएगा माइनस सेवन। तो ए का वैल्यू हमारे पास में आ गया माइनस सेवन। अब देखिए हमारा जो पॉइंट, हमारा जो पॉइंट ऑन x-axis है जो कि इन दोनों पॉइंट से बराबर दूरी पर है, उसको हमने माना है यहां पर ए कॉमा जीरो। तो देयरफॉर हमारा जो पॉइंट पी है जो कि ए कॉमा जीरो है वो हो जाएगा, हमारा पी पॉइंट हो जाएगा सेवन कॉमा जीरो, क्योंकि हमने sorry minus seven comma zero, क्योंकि हमने ए का वैल्यू यहां पर माइनस सेवन निकाला है। तो हमारा जो पॉइंट पी है जिसको कि हमने ए कॉमा जीरो सपोज किया था, जो कि इन दोनों पॉइंट से बराबर दूरी पर था, वो यहां पर आ गया माइनस सेवन कॉमा जीरो। तो हम लिखेंगे देयरफॉर पॉइंट पी जो कि माइनस सेवन कॉमा जीरो है is on x-axis, जो कि x-axis के ऊपर है, एंड equidistant भी है फ्रॉम ये वाला पॉइंट एंड ये वाला पॉइंट, जो कि है, आ, पहले पॉइंट को हमने ए माना है ना, तो two comma minus five and दूसरे पॉइंट को हमने बी माना है जो कि है माइनस टू कॉमा नाइन। तो ये आ गया हमारे इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। यहां पर हमने ये निकाला कि x-axis के ऊपर जो ये पॉइंट है माइनस सेवन कॉमा जीरो वो इन दोनों पॉइंट से बराबर दूरी पर है, और यही तो हमसे पूछा गया था। तो ये आ गया हमारे इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। I hope आपको ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम इसी प्रकार से आपके बुक के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं एंड बोर्ड एग्जामिनेशन में जो क्वेश्चन आ सकते हैं जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, उनके सॉल्यूशंस जल्दी से जल्दी बना करके आपके पास में भेजेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.